अब प्रेक्टिकल डिमस्टेशन आप देखेंगे और इस लेट मशीन पर स्टेलस स्टिल की यह ठाली के बंके आती यह फिर उसके जो कॉर्णर होते वहो शार्प होते उनको bend किया जाता है मोडा जाता है तो उसके लिए हम ये spring late use कर रहा है तो अब ये operator आपको दिखाएगा किस तरह से bend करते है काफी simple setup रहता है इसमें ये देखिए थाली आ चुकी है अब इनको यहाँ पर लगाएंगे mold होता है साचा जिसको पर और पीछे से इसमें पुष्ट करते है एक टेल स्टॉक वाला पार्ट है और प्रेस करते हैं फिर इसमें टूल की जगए ये एक डाई जैसा लगा रहता है जो कि इसको bend करता है और fold करता है यहाँ से ये टेल स्टॉक वाला हिस्सा है इसमें आगे एक plate लगी रहते है जो कि पीस को या plate को support तर रही है और इसमें carriage नहीं होता है इसमें simple जो भी आपका tool होता है उसको move कराने के लिए screw लगे होते हैं जिसको manually आप move कराते हैं यहाँ पर operator की skill काफी important role play करते है और इसमें कोई भी tool का movement automatic नहीं होता है वो आपको हाँ से ही कराना पड़ता है देखे operator control से लगा रहा है फिर tool का movement करा है हाँ से manually hand wheel घुमा के यह देखे आप यहाँ पर थोड़ा सा और अच्छे से देख सकते हैं यह tool है इसका basically tool में भी उसी तरह का impressions होते हैं जिससे आसानी से बेंड हो जाए और इसका जो मेंडल उसको उपर लगा हुआ है या इसको डाई मेंडल बोलते हैं तो उसी तरह से लगा हुआ है जैसे आसानी से बेंड हो जाए और यहां पर काफी simple setup होता है मैं आपको power transmission का mechanism में दिखाने जा रहा हूँ अभी थोड़े में कि देखे बेंड किया बेंड करने का फिर उसको double fold करते हैं जैसे नॉर्मल थाली में आपने देखा होगा यहां पर देख सकते हैं यहां पर spindle को ऊपर यह डारेक मेंड जैसा लगा रहता है डाई लागी रहती और motor है motor से डारेक्ट पावर इसमें ऊपर transmit करते हैं spindle में और spindle को support करने के लिए पेडेस्टिर बेरिंग लगा है दोना तरफ और एक फ्लाइवील जैसा लगा रहता है और यह अब देख सकते हैं hand wheel है जिससे screw attach है और इससे आगे पीछे moment कर रहा है operator है इदे के motor है नीचे मोटर से फिर बेल ड्राइब को थूप इसमें मोटर से डारेक्ट पावर ट्रांस्मित कर रहा है और इसमें मोटर से डारेक्ट पावर ट्रांस्मित करते हैं जीच में कोई gearbox या उस तरह का सिस्टम नहीं होता है इसलिए जैना की high speed machines operate कि आपको एक प्रेक्टिकल एक्सपजर मिला हुआ है इसके यहां पहुत सारी थाले इस तरह से रखने हैं इसके बाद स्कूपर बफिंपर्फूम होता है और बफिंवाने का पैक होके जहां पर रुकरमेंट होते हैं और इससे पहले यह बनाने के लिए हम हाईड़लिक पा कर देते हैं और चेंड करने के लिए यहां पर हाईड़लिक प्रेस यूज़ कर रहे हैं थैंक्यों